मनीष अपनी बाइक लेकर घर आ रहा था। रास्ते में उसने देखा कि हलवाई गर्मा गर्म कचौड़ियाँ तल रहा था, तो उसे कचौड़ी देखते ही याद आया कि उसके पापा को कचौड़ी कितनी पसंद है और जब से वह शहर आए हैं तब से उन्होंने एक बार भी कचौड़ी लाने की बात नहीं की है। मनीष का मन भर आया। माँ के गुजरने के बाद तो जैसे पिता ने अपने हर शौक को भी भुला दिया था। ना तो वह खाने पीने में कोई फरमाइश कर रहे थे और ना ही वह घर से ज़्यादा बाहर निकलते थे। वह या तो अपने कमरे में चुपचाप पड़े रहते थे या कभी कभार टीवी पर भजन वगैरह सुन लेते थे। जब सब लोग साथ बैठकर खाना खाते थे तब भी वह अधिकतर खामोश ही रहा करते थे। मनीष अपने पापा से सहज होकर बातें करता था और उनके साथ इधर उधर की बातें करके उनका मन बहलाने की कोशिश करता था, मगर फिर भी पत्नी के जाने का गम इतना बड़ा था कि किशोर जी पर जैसे किसी बात का कोई असर ही नहीं पड़ता था। मनीष ने बाइक रोककर कचौड़ियाँ पैक करवा ली, क्योंकि वैसे भी उसकी पत्नी छवि भी ऑफिस जाती थी तो वह भी थकी हुई ही घर आती थी और उसे अच्छे से पता था कि इतनी जल्दी छवि ने चाय नाश्ता भी नहीं बनाया होगा। वह सोचने लगा कि घर जाकर छवि को कह दूंगा कि बस चाय बना ले और नाश्ता तो मैं ले ही आया हूँ, तो छवि को भी थोड़ा आराम मिल जाएगा और पापा भी अपनी मनपसंद कचौड़ी खा पाएंगे। मनीष ऑफिस से घर पहुंचा तो वो सीधे रसोई में चला गया, क्योंकि उसे बहुत प्यास भी लग रही थी। उसकी पत्नी छवि भी ऑफिस से घर आ चुकी थी और वह रसोई में सब्जियां काट रही थी। जब मनीष रसोई में पहुंचा तो उसने देखा कि उसके पापा किशोर जी रसोई में बर्तन मांज रहे थे। उन्हें बर्तन धोते हुए देखकर मनीष आश्चर्यचकित होते हुए कहने लगा, अरे पापा, आप बर्तन क्यों धो रहे हैं? तो छवि ने झट से कहा, अरे मैं ऑफिस से आकर बहुत थक गई थी और अपनी काम वाली बाई ना काम छोड़कर चली गई है। जब तक मैं दूसरी काम वाली बाई नहीं ढूंढ लेती हूँ तब तक हमें ही मिलजुल कर सब कुछ करना पड़ेगा। और वैसे भी गांव से आने के बाद पापा जी हमेशा माँ की यादों में खोए रहते हैं, तो मैंने उनसे कहा कि अगर घर के कामों में ये थोड़ी बहुत मदद करवा देंगे तो ये अपने दुख से भी बाहर निकल आएंगे और इनका ध्यान भी दूसरी ओर लगेगा। मनीष ने अपने पापा से कहा, अच्छा पापा, मुझे आपसे कुछ बातें करनी है, आप जरा मेरे साथ चलिए। फिर अपनी पत्नी की ओर देखते हुए बोला, और सुनो, आज नाश्ता मत बनाना, मैं कचौड़ी लेकर आया हूँ, तुम जल्दी से चाय बनाकर ले आओ। इतना कहकर वह रसोई से बाहर चला गया तो किशोर जी ने हाथ धोकर तौलिए से हाथ पोछा और अपने बेटे के पास हॉल में सोफे पर आकर बैठ गए। तो मनीष ने उनकी ओर एक फॉर्म बढ़ाते हुए कहा, पापा, मैं चाहता हूँ कि आप यहाँ पर एक अकाउंट खुलवा लें। अब आपको पेंशन वगैरह तो नहीं मिलती है, तो मैं हर महीने कुछ रुपए आपके अकाउंट में डाल दिया करूँगा ताकि आप अपनी ज़रूरत के अनुसार रुपए निकाल कर खर्च कर सकें। बेटे की बात सुनते ही किशोर जी खुशी से गदगद हो उठे। वह महीने भर पहले ही गांव से शहर आए थे। जब तक उनकी पत्नी कलावती जी जीवित थी तब तक तो अपनी पत्नी के साथ गांव में ही रहते थे, लेकिन पत्नी के बाद उनका मन बड़ा घबराने लगा था। तो तेरहवीं के बाद उनका बेटा उन्हें भी साथ लेकर चला आया था। अब छवि का दिमाग तेजी से चल रहा था और वह सोच रही थी कि यदि घर के कामों में पापा जी की मदद ली जाए और काम वाली बाई को हटा दूं तो मेरी सैलरी से कुछ न कुछ रुपए बच जाएंगे। क्योंकि मनीष और छवि ने मिलकर यह तय किया था कि घर की ईएमआई मनीष चुकाएगा और काम वाली बाई की पगार छवि देगी। तो छवि ने ससुर जी के आने के कुछ दिनों के बाद ही काम वाली बाई को काम पर आने से मना कर दिया था।
और ऑफ़िस जाने से पहले और ऑफ़िस से आने के बाद खुद ही सारा काम करना शुरू कर दिया था। लेकिन वह बीच बीच में अपने ससुर जी के सामने कभी कमर दर्द तो कभी सिर दर्द का बहाना लेकर बैठ जाती थी और कहती थी कि सारा काम मुझे ही करना पड़ता है पापा जी, देखिए ना मैं कितना थक जाती हूँ। अगर आज मम्मी जी जीवित होती तो वह मेरी मदद ज़रूर करती। अब यह सब सुन सुनकर किशोर जी को बड़ा बुरा लगता था और उन्हें बहू की तकलीफ़ देखी नहीं जा रही थी। तो उन्होंने भी बहू की मदद करना शुरू कर दिया था और इसीलिए आज वो रसोई में बर्तन मांज रहे थे। थोड़ी देर के बाद छवि चाय और कचौड़ी लेकर आई और सभी लोग नाश्ता करने लगे। नाश्ता थोड़ा भारी ही हो गया था तो डिनर में छवि ने दलिया बना लिया था। फिर रात को डिनर के बाद जब छवि कमरे में पहुँची तो एकांत मिलते ही मनीष उससे कहने लगा, देखो, पिताजी को व्यस्त रखना ज़रूरी है, लेकिन इस उम्र में वो बर्तन धोते हैं तो पता नहीं क्यों मुझे थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है। कहीं उनकी पीठ और कमर में दर्द होने लगा तो हम क्या करेंगे? छवि ने बात को संभालते हुए कहा, अरे, मैंने पापा जी से पूछा तो उन्होंने कहा कि वह तो गाँव में भी मम्मी जी की मदद करने के लिए बर्तन वगैरह धो लिया करते थे, इसलिए मैंने उनसे बर्तन धोने के लिए कहा है। तुम समझते क्यों नहीं? ऐसे पापा जी कोई काम नहीं करेंगे तो वह depression का शिकार हो जाएँगे। अगर ससुर जी बर्तन धोएँगे तो घर के कामों में थोड़ी बहुत मदद कर देंगे तो मेरी मदद भी हो जाएगी और उन्हें depression भी नहीं होगा। छवि ने अपनी चिकनी चुपड़ी बातों में अपने पति को बहला लिया था और वो अपने ससुर जी के साथ भी मीठी मीठी बातें करके उनसे बहुत सारा काम करवा लिया करती थी। देखते ही देखते दो महीने बीत चुके थे। वो ससुर जी को सीधा साधा समझकर नौकरानी को हटाकर उन पर काम का बोझ बढ़ाती चली गई। वो भी सोचते थे कि खाली बैठने से अच्छा दो चार काम कर लिया जाए, मगर एक दिन बहू ने सारी हदें पार कर दी, क्योंकि उस दिन किशोर जी के सिर में जरा दर्द हो रहा था। मनीष ऑफ़िस के काम से शहर से बाहर गया था। किशोर जी ने अपनी बहू छवि को आवाज़ लगाते हुए कहा, अरे बहू, आज मेरे सिर में बड़ा दर्द हो रहा है, जरा एक कप कड़क अदरक वाली चाय बनाकर पिला दो ना। छवि गुस्से में भड़कते हुए बोली, अरे मुझे ऑफ़िस जाना है और आप अपनी ही फरमाइश लेकर बैठ गए हैं। मुझे तो लगता है कि आप सिर दर्द का बहाना बनाकर इसलिए बैठ गए हैं ताकि घर के कामों में आपको मेरी मदद न करनी पड़े। चुपचाप उठकर रात के थोड़े बर्तन पड़े हुए हैं, वह धो दीजिए, वरना मैं नाश्ता बनाकर भी नहीं जाऊँगी और आप ऐसे ही भूखे बैठे रहिएगा। और कोई काम धाम तो आता नहीं आपको, बस एक बर्तन धोने के लिए कह दिया मैंने तो वह भी आपसे नहीं होता है। आपको तो बस मुफ़्त में बैठकर खाना खाना ही आता है। अगर आपको गाँव में छोड़ दिया होता ना तो कोई आपको ऐसे बिठाकर दो रोटी नहीं खिलाता। किशोर जी की आँखें हैरानी से फैल गई और वह कहने लगे, ये तुम क्या कह रही हो बहू? तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं यहाँ पर बैठकर खाता हूँ? अरे, ये दो रोटियाँ खाने के लिए तुम मुझसे कितना काम करवाती हो, क्या तुम्हें नहीं पता? मैं भी सारा काम हँसी खुशी इसलिए कर देता हूँ कि मैं भी बैठकर क्या करूँगा, तुम्हारी थोड़ी मदद हो जाएगी। तुम्हें ऑफ़िस जाना होता है और अगर मेरी जगह तुम्हारी सास होती तो वह तुम्हारी मदद करती ही। यही सब सोचकर मैं भी तुम्हारी मदद कर रहा था, लेकिन तुमने तो मुझ पर बैठकर खाने का आरोप लगा दिया।
अरे, मैं मुफ़्त में नहीं खा रहा हूँ, बल्कि तुम दो वक्त की रोटी के बदले मुझसे सारा काम करवा रही हो। वैसे भी मैं अपने बेटे की कमाई पर थोड़ा बहुत अधिकार तो रखता ही हूँ। अगर मैं घर का कोई भी काम ना भी करूँ ना तो भी तुम मुझे खाना देने से इनकार नहीं कर सकती। उल्टा तुम मुझसे काम करवाकर नौकरानी का खर्च बचा रही हो, और अब मैं तुम्हारी सारी चालाकी समझ चुका हूँ। तुम हमेशा मुझे यह समझाती थी कि बर्तन धोकर और घर के काम करके मैं थोड़ा व्यस्त रहूँगा तो मुझे depression नहीं होगा, लेकिन आज तो तुम्हारी बातें सुनने के बाद मुझे यह सारा काम करते हुए ही depression सा महसूस होगा। इसलिए अब मैंने फैसला कर लिया है कि मैं कोई भी काम नहीं करूँगा। खुद को व्यस्त रखने के लिए मैं आसपास के बाकी बुज़ुर्गों की तरह पार्क में जाऊँगा, बच्चों के साथ समय व्यतीत करूँगा, पास के वृद्धाश्रम में बुज़ुर्गों से बातचीत करके वहाँ पर उनकी देखभाल करने की कोशिश करूँगा और इस घर में भी पूरे अधिकार के साथ रहूँगा, क्योंकि यह घर मेरे बेटे का है और मेरा बेटा आज जो भी है वो मेरे ही कारण है। इसलिए अब मुझे दो वक्त की रोटी के लिए कोई काम करने की ज़रूरत नहीं है। और हाँ, अपनी चाय अपने पास रखो, मेरे पास रुपए हैं, मैं बाहर जाकर चाय पी सकता हूँ। इतना कहकर उन्होंने अपने कपड़े बदले और चुपचाप घर से बाहर निकल गए। चाय पीने के बाद अपने पर्स से रुपए निकाल कर देते हुए वह सोच रहे थे कि अच्छा है जो मेरे बेटे ने मेरा अकाउंट खुलवा दिया है और उसमें वह हर महीने रुपए डाल देता है, वरना अपने ही बेटे के घर में मुझे छोटी छोटी चीज़ों के लिए सिर झुकाकर रहना पड़ता। बेटा हो तो ऐसा जो बुढ़ापे में भी अपने माता पिता का सम्मान बनाए रखे। उस दिन के बाद से उन्होंने घर के कामों में मदद करना बंद कर दिया। तो मजबूरन छवि को काम वाली को वापस बुलाना पड़ गया और पहले की तरह ही वह अपनी सैलरी से उसकी पगार देने लगी। अब उसे बड़ा अफसोस होता था कि थोड़ा सा ज़्यादा ज़ुबान चलाने की वजह से उसे जो मुफ़्त में मदद मिल रही थी, वह मदद मिलनी भी बंद हो गई थी। दोस्तों, हर बच्चे को अपने माता पिता के बुढ़ापे को सम्मानपूर्ण बनाना चाहिए और माता पिता को भी अपने बच्चों के साथ हमेशा अच्छा व्यवहार करना चाहिए। कई बार जब बच्चे बड़े हो जाते हैं, फिर भी माता पिता उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं करते हैं, उनके साथ प्यार भरा रिश्ता नहीं बनाते हैं, बल्कि हमेशा उन्हें दबा कर रखने की कोशिश करते हैं। ऐसे में जो बुढ़ापे में बुज़ुर्गों को ज़रूरत पड़ती है तो वह भी दिल से अपने बुज़ुर्गों का सम्मान नहीं कर पाते हैं और परिवार में सुख शांति तभी बनी रह सकती है जब बच्चे और बुज़ुर्ग दोनों ही एक दूसरे के बारे में सोचें। इसलिए जिस घर में बुज़ुर्ग किशोर जी के जैसे अच्छे व्यवहार वाले हों, उस घर के बच्चों को अपने बुज़ुर्गों को उचित मान सम्मान देना चाहिए और उनके साथ बहुत ही प्रेम पूर्वक व्यवहार करना चाहिए। तो दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरी लिखी हुई और नई कहानियों के लिए Life Tells चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।